नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपनी YouTube channel M P P S C by Ram में। दोस्तों आज हिंदी व्याकरण का मैंने अध्याय शुरू किया है। यहाँ आपको मैं रस पढ़ाऊंगा दोस्तों, और रस से जो है आपकी हिंदी व्याकरण शुरू होंगी। हिंदी व्याकरण में रस आपको इस तरीके से पढ़ाए जाएंगे कि आप आगे कोई भी एग्ज़ाम आपका फ्यूचर में आने वाला हो, जो भी आपकी यूपीटी का हो, MPSI का हो, जो भी आपका लगभग संबंधित इससे हिंदी व्याकरण से है, कभी चूकेगा नहीं। आपने पढ़े चुके होंगे, इससे पहले भी आपने रस का अध्ययन किया होगा, परंतु उस दृष्टि से नहीं किया होगा जिस दृष्टि से आपको करना था। कहीं ना कहीं इस वजह से आप अभी हो। तो यहाँ पर मैं बात करूँगा रस के बारे में, रस की परिभाषाओं के बारे में, रस के उदाहरण और कैसे उसको समझा जाए। तो यहाँ देखते हैं दोस्तों, सबसे प्रथम जिन बिंदुओं पर हमें अध्ययन करना है वो हमें आपको नोट करके बताएं दोस्तों। सबसे पहले बात करेंगे डेफिनेशन ऑफ द रस, उसके बाद टाइप्स ऑफ द रस, तीसरी बात आएगी एलिमेंट्स ऑफ द रस, और इसके बाद दोस्तों सबसे अंत में रहेगा आपका मज़ेदार एग्जाम्पल, अर्थात उदाहरण ऐसे रहेंगे क्योंकि उदाहरण के माध्यम से ही आप समझ पाते हो कि कौन सा इसमें अलंकार है, कौन सा आपका इसमें रस है, कौन सा समास है। तो एग्जाम्पल ही बताते हैं और एग्जाम्पल ही परीक्षाओं की में पूछे जाते हैं। बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों कि क्या परिभाषा होगी आपके रस की। तो परिभाषा को समझने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों कि रस जो होते हैं, रस का तात्पर्य क्या होता है। रस, पूर्ण रस का तात्पर्य होता है मीठे, मतलब जो भी आपको संबंधित जानकारी यहाँ से होगी मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा। परिभाषा क्या बोलती है, किसी वाक्य को सुनकर या किसी दृश्य को देखकर जो अनुभूति होती है उसे ही रस कहते हैं। किसी वाक्य को सुनकर, जब किसी वाक्य को आप सुनते हो या किसी दृश्य को या आप कोई चीज़ देखते हो तो जो भी अनुभूति आपको होती है उसे ही रस कहा जाता है दोस्तों। आगे देखते हैं कि कैसे क्या है। जैसे जैसे आप किसी चुटकुले को सुनकर हंसते हो, यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपने कोई चुटकुला पढ़ा तो आप हंस रहे हो वहाँ पर, तो वहाँ पर क्या होगा दोस्तों, रस हो गया, जो आपको अनुभूति होती है, किसकी अनुभूति हो रही है, हंसने की, किस चीज़ को सुनकर, चुटकुले को सुनकर दोस्तों। तो यहाँ क्या है, रस की अनुभूति आपको हो रही है। अब रस के तत्व देख लेते हैं कि रस के कितने तत्व हैं। तो रस के एलिमेंट्स को यहाँ पे बताया गया है कि रस के जो तत्व हैं वो चार तत्व हैं। पहला होता है स्थायी भाव, दूसरा विभाव, तीसरा अनुभाव, चौथा संचारी भाव। तो चार तत्व यहाँ पे इन्होंने बताए हैं रस के दोस्तों। रस के चार तत्व यहाँ पे बताए हैं, आप देख सकते हो। पहला स्थायी भाव है, दूसरा विभाव, तीसरा अनुभव, चौथा संचारी भाव। इसके बाद एक एक रस को अच्छे से अध्ययन करेंगे। सबसे पहले स्थायी भाव की बात पढ़ लेते हैं। स्थायी भाव क्या होते हैं, तो जो भाव हमारे अंदर से जन्म से होते हैं, अर्थात जब आप जन्म लेते हो, जब आप जन्म से रहते हैं, आपके जो स्थायी भाव, स्थायी का तात्पर्य परमानेंट, तो स्थायी भाव रहते हैं आपके जो जन्म से आपके अंदर रहते हैं। जैसे बच्चे को डराने से वह डर जाता है, खेलने से वह प्रसन्न हो जाता है। ये तो बचपन की बातें यहाँ पर हो रही हैं कि बच्चे को बोले कि आप जाके खेल लो, तो वो क्या करेगा, खेलने जाएगा तो उसको हंस की या फिर बोले से उसको खुशी होगी। जब उसको डराओगे तो क्या डरने लगेगा। तो ये बचपन होते हैं दोस्तों। अब स्थायी भाव के प्रकारों को समझ लें दोस्तों, कैसे स्थायी भाव के नौ प्रकार होते हैं दोस्तों, समझ लेते हैं कौन कौन से उदाहरण हैं। जैसे रति का क्या होता है दोस्तों स्थायी भाव? श्रृंगार होता है। हास का हास्य होता है। तीसरा शोक का होता है करुण, उत्साह का होता है वीर, क्रोध का होता है रौद्र, भय का होता है भयानक। और आगे देख लेते हैं जुगुप्सा का होता है वीरभत्स, विस्मय का होता है अद्भुत और निर्वेद का होता है शांत दोस्तों। तो यहाँ पर आप नौ एग्जाम्पल देख लेते हो और एक और आया जैसे दोस्तों वात्सल्य। वात्सल्य का एग्जाम्पल होता है प्रियतम, जो वात्सल्य का अर्थ होता है प्रिय। तो ये आपका अभी अभी दसवां आया है स्थायी भाव, इसको भी आप लिख लोगे या फिर आप नोट्स बना रहे हो। अब विभाव किसे कहते हैं? विभाव को भी समझ लेते हैं दोस्तों कि विभाव किसे कहते हैं। तो स्थायी भाव को जागृत या उद्दीप्त करने वाले तत्व विभाव कहलाते हैं। आपका स्थायी भाव है, आपके अंदर जो है आपने सोचा है कि ऐसा मेरा स्थायी भाव था, परमानेंट जो था आपका, जो उसको जागृत कर दे स्थायी भाव को या उद्दीप्त करने वाले तत्व, जो तत्व कहलाते हैं, जो आपको, जो आपका भाव बना हुआ है, जो आप सोच रहे हो, समझ रहे हो या फिर परमानेंट बना हुआ है, तो उसको बदलने वाले तत्व क्या कहलाते हैं? विभाव कहलाते हैं। इनको तीन भागों में विभाजित किया गया दोस्तों, देख लेते हैं कौन कौन से। जैसे सबसे पहले बात कर लेते हैं आलंबन। आलंबन क्या होता है? जो स्थायी भाव को जागृत करते हैं। आलंबन किस प्रकार से स्थायी भाव को जागृत करते हैं? तो जिसके चीज के कारण स्थायी भाव उत्पन्न हो, जैसे नायक, नायिका, लड़का लड़की जैसे कहा जाता है, नायक को लड़का कहते हैं, लड़की को नायिका कहते हैं। तो जैसे किसी खूबसूरत लड़की को देखकर मन में कुछ कुछ होने लगता है दोस्तों, तो यहाँ बात आती है किसकी, लाइक एज करंट में यही सोचो कि आप ये होता है, मतलब कहीं ना कहीं ये भाव जो है आपके जागृत होने लगते हैं, तो इसलिए वह लड़की आलंबन कहलाएगी। आलंबन से तात्पर्य ये होता है कि उसने क्या किया, आपको आकर्षित किया और आपके स्थायी भाव थे उसको जागृत किया। दूसरा होता है विभाव। विभाव में पढ़ेंगे उद्दीपन। उद्दीपन क्या होता है, जो स्थायी भाव को कैसे जागृत करता है? तो स्थायी भाव को तीव्र करने वाले तत्व, जैसे सौंदर्य, खूबसूरत। समझना दोस्तों, यहाँ पे आगे लिखा हुआ है देखो कि एक सामान्य लड़की को देखकर भाव उत्पन्न होते हैं, परंतु अगर लड़की बहुत ज़्यादा सुंदर हो तो भाव ज़्यादा मजबूत या तीव्र हो जाते हैं, अतः यह सुंदरता उद्दीपन कहलाती है। उद्दीपन से क्या मतलब है दोस्तों, जब आपको एक लड़की दिख रही है तो आपके भाव उत्पन्न होते हैं, परंतु उससे ज़्यादा जो खूबसूरत दिख रही है तो उसको देखकर क्या होते हैं, भाव तीव्र हो जाते हैं। तो यहाँ पर कौन सा होगा, उद्दीपन होगा स्थायी भाव को जागृत करने के लिए दोस्तों। समझ में आ रहा है मुझे उम्मीद है। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है दोस्तों, यहाँ लिखा है विभाव, कि विभाव क्या होते हैं। तो आश्रय को आप समझोगे, जैसे किस जिस व्यक्ति के हृदय में भाव उत्पन्न हो, जैसे नायक नायिका, तो इनके भाव में क्या होते हैं, हृदय में भाव उत्पन्न हो। जैसे आगे एग्जाम्पल के माध्यम से ज़्यादा अच्छा समझ में आता है, देख लेते हैं क्या एग्जाम्पल है इसका। किसी लड़की को देखकर किसी लड़के के मन में मैं उसे प्यार या दोस्ती का भाव, पैसा भाव पैसा होता है या फिर आता है, या फिर पैसा होता है, पैसा का तात्पर्य रेगुलर होता है या फिर पैसा होता है कि नॉर्मल सबके भाव ये होता है लड़की को देखकर, तो अतः वहाँ लड़का आश्रय माना जाएगा। आश्रय से तात्पर्य क्या है, वो फ्रेंडशिप करना चाहता है, तो वो क्या होगा, आश्रय होगा किसके, लड़की के दोस्तों।
इसके बाद अनुभव क्या कहलाते हैं? तो मन के भाव को व्यक्त करने वाले शारीरिक चेष्टाएं। मन के मन में क्या चल रहा है आपके, in the air, in the your heart. तो जो मन के अंदर चल रहा है, मन के भाव को व्यक्त करने वाली शारीरिक चेष्टाएं को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? अनुभाव कहा जाता है। अब अनुभव को देख लेते हैं कितने प्रकार हैं। जैसे अनुभव का पहला क्या है? कायिक अनुभव। भाव उत्पन्न होने पर जानबूझकर की गई हरकत ही, जैसे आंख मारना, सीटी बजाना। ये तो आप अच्छे से एग्जाम्पल समझते हो, इसलिए एग्जाम्पल ऐसे दिए हैं दोस्तों। जैसे आप किसी लड़की को देखते हो, कायिक जानकर भी आप उसको क्या वो जानबूझकर भी क्या कर हरकत कर रहे हो, जान आपको पता है। जैसे किसी लड़की को देखकर अगर कोई लड़की उस लड़के को आंख मारे तो यह एक कायिक अनुभव हो जाएगा। यहाँ लड़की और लड़का का एग्जाम्पल इसलिए दिया है क्योंकि आपको जल्दी समझ में आएगा। यहाँ पर बात आती है एग्जाम्पल की, आपको एग्जाम्पल समझना है तभी आपको समझ में आएंगे रस। अब देखते हैं अनुभव क्या कहलाते हैं। तो सात्विक अनुभव होते हैं। सबसे पहले भाव उत्पन्न होने पर स्वतः या अपने आप में की गई हरकत। जैसे अब अनुभव, सेकंड अनुभव क्या होता है? सात्विक अनुभव होता है। पहला तो आपने पढ़ा था कौन सा दोस्तों, ये आपको यहाँ पे देख सकते हैं। पहला पढ़ा था कायिक अनुभव, दूसरा होता है सात्विक अनुभव। कैसे होता है? भाव उत्पन्न होने पर स्वतः या अपने आप ही की गई हरकत। भाव उत्पन्न हो जाते हैं ये स्वतः, जैसे कांपना, सांसें तेज होना, ये सब क्या है? कायिक अनुभव, सात्विक अनुभव जो ऑटोमेटिक आ जाते हैं। एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। अगर कोई जंगली जानवर अचानक आपके पास आ जाए तो आपकी सांस तेज हो जाएंगी और शरीर कांपने लगेगा, तो ये सात्विक अनुभव है। वहाँ लड़की को आंख मार रहे थे और सीटी बजा रहे थे, तो ये क्या था आपका दोस्तों? ये आपका था दोस्तों कौन सा? कायिक अनुभव। यहाँ पर सात्विक अनुभव। इनकी संख्या यहाँ पर कितनी बताई गई? आठ। आपको ध्यान देना है। अब संचारी भाव देख लेते हैं कि क्या होता है संचारी भाव। जो भाव मन में थोड़े समय के लिए आते हैं और बाद में स्थायी भाव को पुष्ट करने के बाद ये गायब हो जाते हैं। स्थायी भाव आ जो थे आपके, ये आए और उनको क्या किया ना, पुष्ट कर दिया कि जमे रहो भैया, कहीं नहीं जाना आपको। तो स्थायी भाव को क्या कर दिया इनने, पुष्ट कर दिया। उसके बाद ये चले गए, गायब हो गए। कहाँ गायब हो गए नहीं पता। तो देख सकते हैं जैसे चिंता, शंका, गर्व और आलस्य, ये आपके स्थायी भाव हैं। इनको ये उद्दीपन आए, इनको जगाया नहीं, इनको सुला, बोले सोते रहो सोते रहो, उसके बाद ये चले गए। तो ये क्या कहलाते हैं? संचारी भाव, आए और गए। जैसे संचार करना बोलते हैं ना कि अपन यहाँ से वहाँ संचार करते हैं या मोबाइल से कॉल करते हैं तो संचार करते हैं, ऐसे ही आते हैं और चले जाते हैं। देखते हैं जैसे परीक्षा के समय आने वाले, परीक्षा आने से पहले हमें चिंता होती है और परिणाम देखने के कुछ दिनों बाद सब सामान्य हो जाता है। तो कुछ दिनों की चिंता होती है, वो वो आते हैं कि यार एग्जाम्पल आने वाले हैं, एग्जाम आने वाले हैं, पढ़ाई कर ली जाए। और जब एग्जाम पर जी हो चले जाते हैं तो एग्जाम के बाद सब खत्म हो जाता है कि क्या कब आया था। इनकी संख्या देख लें तो इनकी संख्या दोस्तों तैंतीस होती है। आपको यहाँ पे ध्यान देना कितनी होती है, तैंतीस संख्या होती है। इसको आपको अच्छे से समझना है दोस्तों। अब देखो यहाँ पर बात आती है कि रस के प्रकार। तो मैंने आपको बता दिया कि नौ थे और एक अभी वात्सल्य आ गया, दसवां रस मैंने अब आपको पहले बता दिया था एग्जाम्पल में, तो दसवां रस आपका वात्सल्य होगा दोस्तों। तो इसके लिए आपको नेक्स्ट वीडियो में इंतजार करना पड़ेगा। यदि अच्छा लगा हो वीडियो दोस्तों तो वीडियो को लाइक कीजिए और नेक्स्ट वीडियो जो आपका दोस्तों आएगा वो इसके सेकंड पार्ट को लेकर आऊँगा मैं दोस्तों, क्योंकि ये वीडियो ज़्यादा लेंथी हो जाएगा और आपको समझना भी अच्छे से कंफर्टेबल रूप से समझना है इन चीज़ों को। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको जल्दी से जल्दी बताऊंगा, जल्दी से जल्दी रस लाऊंगा दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही। हिंदी व्याकरण की सीरीज कंटिन्यू रहेगी दोस्तों, यदि आप चाहते हो ये कंटिन्यू रखे। और इससे पहले आपका मेरे चैनल यदि कोई नए आए हो, नहीं देख रहे हो तो दोस्तों एक रिक्वेस्ट है, नीचे दिए गए रेड कलर के बटन को सब्सक्राइब को दबा लीजिए। उसके बाद जो दबा लीजिए, बाजू में जो बेल आइकन का बटन है उसको दबाना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि उसके माध्यम से ही आपको वीडियो की लिंक जल्दी से जल्दी प्राप्त हो जाएगी। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्दी से जल्दी ऐसे ही वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।